हेलो दोस्तों, मेरा नाम सुमित कुमार है। मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने डैम फाइल को कैसे प्रोजेक्शन कर सकते हैं जिससे कि आपको काम करने में कोई एरर ना आए। तो चलिए देखते हैं कैसे हम उसका प्रोजेक्शन कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये मेरा ArcGIS ओपन है। इसमें मैं मुझे जिस फाइल का प्रोजेक्शन करना है मैं उस फाइल को ऐड कर लूँगा। तो मैं इसका मोजेक डॉट टिफ को ऐड कर रहा हूँ यहाँ से। तो ये आप देख सकते हैं, ये मेरी फाइल आ चुकी है। अब मैं इसका प्रोजेक्शन करना बताऊंगा कि आप लोग कैसे इसको प्रोजेक्शन कर सकते हैं। देख लीजिए, अभी ये डिग्री डेसिमल में दिखा रहा है, लेकिन हमको पता नहीं है कि ये किस कोऑर्डिनेट में है और कहाँ पे है। तो हम इसको कैसे प्रोजेक्शन कर सकते हैं तो देख सकते हैं आप। तो इसके लिए क्या करना है, आपको सर्च बार में चलना है। जैसे ही ये सर्च बार का आ जाएगा, इसमें आपको लिखना है project raster, P R O J. तो आप देख सकते हैं, जैसे ही लिखेंगे project raster, P R O J C T R A S T E R, project raster. तो जैसे ही प्रोजेक्ट रास्टर आप लिखेंगे, उसके बाद ये जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा प्रोजेक्ट रास्टर डाटा मैनेजमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। ये थोड़ा टाइम लग रहा है, मेरा सिस्टम उतना अच्छा नहीं है। देखिए, जब प्रोजेक्ट रास्टर पे क्लिक किए हैं उसके बाद ये इस टाइप का विंडो खुल के आ गया है। लेकिन एक चीज़ देख रहे होंगे, इधर जो हमारा साइड में टेबल ऑफ कंटेंट आ रहा था वो गायब हो गया। तो इसके लिए हमको फिर से, वैसे होता नहीं है, अगर चला जा रहा है तो कुछ करना नहीं है, सिंपल सा यहाँ विंडो के पास में इस वाले ऑप्शन पे आना है, जो ये बना हुआ है, ये फर्स्ट वाला छोड़ के सेकेंड ऑप्शन पे, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपकी ये टेबल फिर से आ जाएगी। तो चलिए आप देखते हैं इसमें क्या करना है। जहाँ पे इनपुट रास्टर लिखा हुआ है उसमें हमको जिस फाइल को प्रोजेक्शन करना है उसको इनपुट दे देना है। देखिए, ये मैंने इसको इनपुट दे दिया। उसके बाद ये सेकेंड ऑप्शन है इनपुट कोऑर्डिनेट सिस्टम ऑप्शनल, इसको मतलब आप छोड़ देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद सेकेंड ऑप्शन है ये input raster data, output raster data. तो आउटपुट रास्टर डाटा मतलब आप कहाँ पे इसको सेव करना चाहते हैं, तो इसको आप फोल्डर दे सकते हैं जहाँ पर भी आपको सेव करना हो। तो देखिए, मैं यहाँ पे इसको प्रोजेक्ट है तो मैं प्रोजेक्ट का नाम दे रहा हूँ, प्रोजेक्शन का।
P R O J E C T I O N देख सकते हैं आप, ये मैंने फाइल का नाम दे दिया, उसके बाद ओके कर दिया। फिर ये आता है आउटपुट Coordinate System, यही मेन ज़रूरी है, तो इस पर हम लोग कैसे इसमें करेंगे देख लेते हैं। तो इसके लिए हमको ये चीज़ याद रखना है, जब भी हम अगर डैम फाइल का करेंगे तो हम प्रोजेक्टेड रास्टर में करेंगे, अगर हमारे पास वेक्टर डाटा है तो हम उसको जियोग्राफी Coordinate System में करेंगे। यहाँ पे मतलब दो ये ऑप्शन आ रहे हैं, इनका ध्यान रखना है। अगर हमारे पास raster डाटा है तो हम उसका प्रोजेक्ट प्रोजेक्टेड Coordinate System में करेंगे, अगर हमारे पास वेक्टर डाटा होता तो हम जियोग्राफिक डाटा में करते। तो हमको हमारा ये raster डाटा है तो इसलिए हम प्रोजेक्टेड में चलते हैं। प्रोजेक्टेड में जैसे ही हम लोग ओपन करेंगे उसके बाद ये इसको नीचे बढ़ाएंगे तो ये यूटीएम आएगा। यूटीएम में यहाँ से हम लोग डब्ल्यू जी एस उन्नीस सौ चौरासी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर ये नॉर्थन होमो हेमोस्फीयर आएगा, इस पे करेंगे। इस पे करने के बाद अब देखिए, अब ये यहाँ पे अपनी जोन सेलेक्ट करने को बता रहा है कि आपकी जोन सी भी जोन है तो सेलेक्ट करिए। तो हमको अपनी एग्जैक्ट लोकेशन वहीं पे सेलेक्ट करनी है जो हमको पता हो। अगर नहीं पता है, जैसे हमको तो इस वीडियो में पता है कि हमारा ये चौवालीस में आता है, फोर्टी फोर में, फोर्टी फोर ये हमारा यहाँ पे है, ये डब्ल्यू जी एस उन्नीस सौ चौरासी यू टी एम जोन चौवालीस एन। इफ अगर आप लोगों को नहीं पता है कि आपकी इमेज किस जोन की है तो आपको क्या करना है, हम चलिए बैक करके आपको बता देते हैं कि आप लोग कैसे अपना जोन पता कर सकते हैं। ये हमारा जो है इस पे हमको सिंपली आई बटन पे क्लिक करना है, आइडेंटिफाई पे। आइडेंटिफाई पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इसकी कहीं पर भी आप ऐसे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये लोकेशन दिखा रहा है डेसिमल डिग्री में। तो देखिए ये दिखा रहा है 82.946 और ये 25.562756। तो हमको एक चीज़ याद रखनी है, जो हमारा लेट लॉन्ग होता है वो, जो हमारा लेट होता है वो छोटा होता है और जो लॉन्ग होता है वो बड़ा होता है। तो लेकिन इसमें उल्टा दिखा रहा है, तो हम इसको कॉपी तो करके चलेंगे, इसको अभी हम गूगल अर्थ प्रो में खोलेंगे और पता करेंगे कि हमारा किस जोन में है। तो देखते रहिएगा, कॉपी कर लिए। अब हम अपना गूगल अर्थ प्रो ओपन करेंगे। ये हमारा गूगल अर्थ प्रो ओपन हो रहा है।
तो आप देख सकते हैं हमारा गूगल अर्थ प्रो ओपन हो चुका है और सर्च बार में जो हम वो वहाँ से लोकेशन कॉपी किए थे उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ये देखिए हमारी पेस्ट हो गई है, लेकिन हमको करना क्या है, यहाँ पे जो हमारा ये लेट है इसको हमें आगे करना है और जो ये लॉन्ग लेटीट्यूड है, लॉन्गिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड को हमको पीछे करना है। तो मतलब हमें लेटीट्यूड आगे करना है, तो ये वाला जो हम इसको सिंपली ऐसे कॉपी कर लेंगे और कंट्रोल एक्स दबा के कट कर लेंगे और इसके आगे ले जाके हम इसको पेस्ट करेंगे यहाँ पे। देखिए स्पेस, आप देखिए अब हमारा लेट आगे, आगे आ गया और लॉन्गिट्यूड पीछे हो गया। अब हम सर्च करेंगे तो ये एग्जैक्ट दिखाएगा, नहीं तो अगर वैसे ही आप सर्च कर देते तो वो गलत दिखा देता। अब देखिए ये हमारा आ गया है जहाँ पर भी है और ये देखिए यहाँ पे नीचे दिखा रहा है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि ये किस जोन में है। तो ये हमारा 44 आर में दिखा रहा है, मतलब कि हमको अब ये 44 आर में सेलेक्ट करनी है और ये इसका लेट लॉन्ग दिखा रहा है। इफ अगर मान लीजिए अगर आप लोगों का ये नहीं आता है कि ये चौवा फोर्टी फोर आर कैसे आए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसमें टूल में जाना है और टूल में जाने के बाद ऑप्शन पे जाना है। ऑप्शन पे जाने के बाद जैसे मैंने यहाँ पे यूनिवर्सल ट्रांसफ़र मार्कोटर लगा रखा है, ऐसे आप जिस पे क्लिक करेंगे वैसे हो जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं डिग्री डेसिमल पे क्लिक करके दिखा रहा हूँ आपको, तो ये देखिए जैसे ही मैंने डिग्री डेसिमल पे क्लिक किया, डिग्री डेसिमल मिनट पे, तो ये अप्लाई कर दिया और इसको ओके किया। तो देखिए ये हमारा खाली डिग्री डेसिमल में आया और वो हमको जोन गायब हो गई, तो हमको नहीं पता लग रहा कि ये किस जोन में। तो हमको फिर से क्या करना होगा, फिर से टूल में जाएंगे और ओपन में जाएंगे और यूनिवर्सल पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करके अप्लाई करेंगे, अप्लाई करेंगे तो ये तुरंत ही हमको देखो नीचे लिख के बता देगा ये किस जोन में। तो ये हमारी एरिया जो है वो 44 में है। तो हमको अब फिर से क्या करना है, जहाँ पे हम प्रोजेक्शन कर रहे थे तो हमको वहाँ पे 44 देना है। तो ये आ गया हमारा। अब इसमें हम फिर से चलते हैं Coordinate System में और प्रोजेक्शन में गए, प्रोजेक्शन में यूटीएम, यूटीएम में ये डब्ल्यू जी एस उन्नीस सौ चौरासी, फिर ये नॉर्थन, फिर हमारा जो भी एरिया हो, जो भी आप अपना फाइंड करें उस एरिया पे सिलेक्ट कर दीजिए। जैसे कि ये 44 थी तो इसको 44 पे सेलेक्ट कर दे रहे हैं। ये एन और आर से कोई मतलब नहीं है, वो तो मतलब मैप के अकॉर्डिंग होता है। जब आप मैप पूरा पढ़ेंगे तब आपको ये चीज़ समझ में आएगी क्या होती है। लेकिन आपकी ये 44 थी तो आप 44 पे क्लिक कर दीजिए। सिंपली बस इस पर दो बार ऐसे क्लिक कर देना है और उसके बाद इसको ओके कर देना है। ये यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है ओके, जैसे आप ओके करेंगे ये आपकी एरिया हो जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं डब्ल्यू जी एस उन्नीस सौ चौरासी U T M zone forty four N आ गई। अब उसके बाद आपको कुछ करना नहीं है, नीचे बढ़ाना है और कहीं कुछ नहीं करना है, बस इसे ओके कर देना है। तो इसे अब ओके कर देते हैं। अब देख लीजिए ये अब हो रही है, अभी नोटिफिकेशन आई थी यहाँ पे और गायब हो गई, लेकिन परेशान नहीं होना है, ये अभी चल रहा है प्रोसेसिंग में, मतलब कि ये जैसे ही हो जाएगा हमको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। एक चीज़ आप ये भी देख सकते हैं, अभी ये हमारा प्रोजेक्शन हुआ नहीं है तो ये देखिए पूरा सिंपल सी इमेज दिख रही है। अभी जब प्रोजेक्शन हो जाएगी तो ये थोड़ी बहुत कट पिट जाएगी, इसमें मतलब कुछ तिरछी हो जाएगी इमेज, तो हमारी ये प्रोजेक्शन हो जाएगी। जैसे ही हमारी प्रोजेक्शन हो जाए, कंप्लीट हो जाएगा, प्रोसेस चल रहा है वो अभी दिख नहीं रहा है, आप लोगों के में भी हो सकता है कि ना दिखे, लेकिन हो ज़रूर जाएगा। कुछ इधर उधर अभी कोई क्लिक मत करना जब तक ये हो नहीं जाता है। होने के बाद ये सीधा आपके पास ये फाइल यहाँ पे आके ऐड हो जाएगी और आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन मिलेगी। ये देखिए हो गई। वैसे ही हमको ये नोटिफिकेशन मिल गया है कि आपकी जो भी थी वो प्रोजेक्ट प्रोजेक्शन हो गया है। तो अब चलिए हम इसको रिमूव कर देते हैं और इसको आपको दिखा रहे हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिए, देखिए ये देखिए साइड साइड में हल्का सा कट ऐसे टाइप में बन गए हैं हम हल्के हल्के, देखिए। तो इसका मतलब ये प्रोजेक्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं ये हमारी प्रोजेक्शन की हुई फाइल आ चुकी है। अब इस पे अगर हम कोई भी काम करेंगे तो हमारा कोई भी एरर किसी भी टाइप का नहीं आएगा। धन्यवाद दोस्तों, आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी और समझ में आ रही है या नहीं आ रही है। अगर अभी भी किसी को नहीं समझ में आया हो या कोई किसी को कुछ पूछना हो तो वो हमको मेल करके पूछ सकता है। धन्यवाद।